राजद बिधाइकों के द्वारा पोटिकों के बाहर प्रदशन किया गया कोदादू की बिहार में सराब बंदी कानून लागू हो चुके हैं बिहार में सराब बेचना और पिलाना ग्यार कानूनी है ऐसे में बिहार में सराब का जो खेप है वो लगतार आ रहा है सराब माफिया बिहार की जो सीमा है उससे लगतार जो सराब है वो बिहार में आ रहे है ऐसे में जो बिपक्ष है वो लगतार बिहार सरकार पे सराब बंदी कानून को लेके सराब को लेके हमला बर है और आज भी सदन के बाहर तस्वीरों में आप देख रहे होंगे तमाम जो राजत के विधायक हैं वो परदर्शन कर रहे हैं और उनका साप सब्दों में कहना है कि जिस तरीके से बिहार में सराब बिक रहे हैं कहीं न कहीं सरकार की इसमें भागीदारी है और सीमा से जो सराब लाए जा रहे हैं वो सरकार के संडक्छन में लाए जा रहे हैं और सराब जो माफिया है उन्हें बचाय जा रहा है जो दोसी नहीं है उन्हें सजादी जा रही है। कमीशार में डूसरे परंदेश से फ्रिक्ति के उनके दारीक运 नहूं के उनके राज में नहीं कुनके नास और फुर्जारायां चतिक को कि प्राइब को लीखाई जानेंगे के स्कर्ण की थनकी तो जेल भेजा जा रहा है इसलिए सरकार की दुरंगी नीती नहीं चलेगी और आज जांच करा लिजिए गरीवों की संख्या जो सराब पीने वाले लोग है जो यह जो सराब मगाते हैं उट पर कोई करवाई नहीं हो रही है और जो लोग थोड़ा पी लिया है लाए हो तमने पी रहा है अगर आप नहीं लाते तो वह सराब नहीं पीदा इसलिए उस पराज है हमारा और सदन में भी इस मामले कूछ आने का काम करेंगे हम लोग और सरकार को भिरने का काम है तो आपने सुन असीरे तोर पे राज़त बिधायक भाई ब्रेंदर का कहना है कि बिहार में स शराब बंदी को लेके पर्दशन किया रहा है विपक्स फ्यद्वारा और श्राब बिधान सब्के में सराब बंदी कानून को लेके लगतार विपक्स बिहार सरकार्औ करेंगे हमलबर है कि यह ब्लत भाई है